हेलो एवरीवन, तो दोस्तों I think आप सभी LNMU BA Part2 English Honours के स्टूडेंट्स होंगे और आप सभी का सेशन 2022 से 2025 होगा। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग PAPER-4 को कवर करेंगे। दोस्तों आप सभी को पता ही होगा पार्ट 2 में English Honours के कुल दो पेपर होते हैं, एक पेपर थर्ड और दूसरा PAPER-4। पेपर थर्ड के ऊपर हम लोग बात कर चुके हैं। आज की इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट PAPER-4 को कवर करेंगे। आप सभी इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों PAPER-4 के अंदर पेपर थर्ड की तरह ही आपको केवल और केवल 4 सेक्शन को ही कवर करना होगा। 4 सेक्शन में 2 सेक्शन है आपका नॉवेल का, एक सेक्शन है शॉर्ट स्टोरी का और एक सेक्शन है आपका एसे का। 4 सेक्शन टोटल हो गए। चारों सेक्शन से एक एक करके लॉन्ग क्वेश्चन और एक एक करके एक्सप्लेनेशन के क्वेश्चन आएंगे। एक लॉन्ग क्वेश्चन आपका 17 मार्क्स का होगा, तो 4 अलग अलग सेक्शन से एक एक करके लॉन्ग क्वेश्चन आएंगे, तो 4 लॉन्ग क्वेश्चन हो गया। तो 4 लॉन्ग क्वेश्चन आपका हो जाएगा 68 मार्क्स का। चारों सेक्शन से एक एक करके एक्सप्लेनेशन के भी क्वेश्चन आएंगे, तो आपका टोटल 4 एक्सप्लेनेशन का भी क्वेश्चन हो गया और एक क्वेश्चन 8 मार्क्स का, तो 4 क्वेश्चन 32 मार्क्स का। दोनों को ऐड करोगे तो आपका ये हो जाएगा 68 प्लस 32 इक्वल टू 100 मार्क्स। 100 मार्क्स का ही आपका पेपर होगा। PAPER-4 सॉल्व करने के लिए 3 घंटे का समय दिया जाएगा और टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन रहेंगे 5, जिसमें से पहला नंबर सवाल ही आपका एक्सप्लेनेशन का होगा। 4 एक्सप्लेनेशन रहेंगे, हर क्वेश्चन में अल्टरनेटिव ऑप्शन रहेंगे, यानी कि 8 क्वेश्चन में से आपको 4 का जवाब देना होगा। दूसरे नंबर क्वेश्चन से लेकर के पांचवें नंबर क्वेश्चन तक, यानी ये 4 क्वेश्चन आपका लॉन्ग क्वेश्चन रहेगा और लॉन्ग क्वेश्चन में भी अल्टरनेटिव ऑप्शन रहेंगे। मैं आप सभी को सजेस्ट करूंगा कि आप केवल और केवल चारों सेक्शन का सिलेबस बढ़िया से कर लीजिए और लॉन्ग क्वेश्चन अगर, अगर आपका बढ़िया से कवर हो जाता है फिर आपका एक्सप्लेनेशन ऑटोमेटिकली कवर हो जाएगा। एक्सप्लेनेशन के लिए कोई विशेष तैयारी नहीं करना होता है, बस लॉन्ग क्वेश्चन वाले तैयारी में ही थोड़ा बहुत एफर्ट डाल देना होता है। तो आप सभी इन लॉन्ग क्वेश्चन को बढ़िया से जरूर कवर कीजिएगा जो मैं आप सभी के बीच यहाँ पे डिस्कस करने जा रहा हूँ। तो चलिए चैप्टर वाइज सेक्शन वाइज मैं आप सभी के बीच लॉन्ग क्वेश्चन डिस्कस करता हूं। तो सबसे पहले हम आ जाते हैं उदरिंग हाइट्स के ऊपर। उदरिंग हाइट से एक लॉन्ग क्वेश्चन और एक एक्सप्लेनेशन का सवाल आएगा। एक्सप्लेनेशन के लिए मत घबराइएगा, लॉन्ग क्वेश्चन को पहले बढ़िया से कवर कर लीजिए, वहीं से आपका लॉन्ग क्वेश्चन के साथ साथ एक्सप्लेनेशन भी हो जाएगा। जब एग्जाम करीब आएगा तो एक्सप्लेनेशन के लिए मैं आपको ढेरों, अ, वीडियोज़ भी अवेलेबल करा दूंगा। तो उदरिंग हाइट्स के लिए जो सबसे पहला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है ये है कैरेक्टर का क्वेश्चन। कैरेक्टर से आप लोग हेथक्लिफ का कैरेक्टर बढ़िया से जरूर कर लीजिएगा। मैं आपको स्ट्रांगली कह रहा हूँ, ये क्वेश्चन आपके पेपर में जरूर आएंगे, तो इसको बढ़िया से जरूर कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है important elements in Wuthering Heights, narrative technique in Wuthering Heights, narrative art of Wuthering Heights, Wuthering Heights as a spiritual tragedy, atmosphere of the novel Wuthering Heights, love and hate relationship in Wuthering Heights. तो इन क्वेश्चन को कर लीजिएगा, छोटा-छोटा आपका क्वेश्चन का हेडिंग बनेगा और सभी में समरी केवल ऐड करते चलना है, ये सेगमेंट भी आपका बढ़िया से हो जाएगा। अगला मेरा सेगमेंट है far from the madding crowd का, ये भी आपका नॉवेल ही है और यहाँ से भी कैरेक्टर का क्वेश्चन आएगा। तो कैरेक्टर के लिए आप लोग यहाँ पे दो कर लीजिएगा, एक गैब्रियल ओक और एक फैनी रॉबिन। मैं कहूँगा आप लोग गैब्रियल ओक को बढ़िया से कर लीजिएगा, थोड़ा बहुत इसको देख लीजिएगा, देख लीजिएगा क्योंकि ये क्वेश्चन कैरेक्टर में ना आकर के डायरेक्ट लॉन्ग क्वेश्चन भी आ जाते हैं नॉर्मल तरीके से। तो फैनी रॉबिन को भी देख लीजिएगा, लेकिन बढ़िया से तैयारी करना है गैब्रियल ओक का। इसके बाद आप लोग करोगे far from the madding crowd का टाइटल क्या है, थीम क्या है। इसके बाद करोगे discuss far from the madding crowd as a rustic novel, as a romantic pastoral comedy. तो ये तीन चार क्वेश्चन कर लीजिएगा तो आपका ये नॉवेल का सेक्शन भी कवर हो जाएगा, ज़्यादा कुछ करना नहीं होगा। आगे आ जाइए, अगला जो मेरा सेगमेंट है ये है एस्से का। इससे में ज़्यादा इशू नहीं होगा क्योंकि जिस प्रकार से यहाँ पे चैप्टर का नाम दिया गया है उसी प्रकार से एग्जाम में भी डायरेक्ट चैप्टर का नाम देगा लॉन्ग क्वेश्चन में, और आपको क्या करना होगा तो समरी लिखना होगा। तो एस्से के लिए आप इन चार पाँच को कर लीजिएगा। मैं आपको दो तीन एक्स्ट्रा इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि यहाँ से एक्सप्लेनेशन का भी सवाल आएगा। लॉन्ग क्वेश्चन के लिए केवल और केवल ऊपर का तीन कर लीजिएगा तो हो जाएगा, कोई इशू नहीं है, लेकिन एक्सप्लेनेशन का भी सवाल यहाँ से आएगा तो उसको भी सॉल्व करना होगा, इसलिए आप एक्सप्लेनेशन को भी टारगेट करके चलिए। तो ओवरऑल इन पांच हिस्से को कर लीजिएगा। पहला है ब्यूटीव्स, दूसरा है the money box, तीसरा है ड्रीम चिल्ड्रेन, चौथा है ऑन सुपरस्टिशंस एंड लास्ट है प्लेजर्स। इन सभी को कर लीजिएगा। लॉन्ग क्वेश्चन प्लस एक्सप्लेनेशन यानी सत्रह मार्क्स का लॉन्ग क्वेश्चन और आठ मार्क्स का एक्सप्लेनेशन का क्वेश्चन, ट्वेंटी फाइव मार्क्स का क्वेश्चन आपका कवर हो जाएगा इन पांच एसे से। अब आ जाइए लास्ट सेक्शन यानी शॉर्ट स्टोरी की ओर। शॉर्ट स्टोरी में ज़्यादा इश्यू नहीं है क्योंकि यहाँ पे आपको केवल और केवल तीन शॉर्ट स्टोरी ही पढ़ना है। पहला है the the kite, दूसरा है the vertical ladder and last है the duchess and jeweller. Overall इन तीन को कर लोगे आपका शॉर्ट स्टोरी यानी 25 मार्क्स का सेगमेंट कवर हो जाएगा, कहीं से कोई इश्यू नहीं होगा। लास्ट में बता दूं यहाँ पे जो मैं आपको चार सेगमेंट बताया हूँ, दो नॉवेल का, एक एस्से का और एक शॉर्ट स्टोरी का, और इसके अंदर जितने भी क्वेश्चन मैं आप सभी के बीच अभी फिलहाल डिस्कस किया हूँ, इन सभी क्वेश्चन का आंसर, सेपरेट आंसर हमारे पास अवेलेबल है, वो भी हैंड रिटन नोट्स, और उसका मैं एक पीडीएफ बनाया हूँ। अगर आपको वो चाहिए तो आप ले सकते हैं। साथ ही साथ सेशन बाईस से पच्चीस के लिए हम लोग छोटा सा ऑनलाइन बैच भी चला रहे हैं। तो आप सभी घर बैठे हमारे साथ जुड़ करके पेपर फोर, पेपर थर्ड यानी पार्ट टू के दोनों ऑनर्स पेपर का बढ़िया से तैयारी कर सकते हो, कहीं से कोई इशू नहीं होगा। मैं आपको chapter wise videos analysis share कर दूंगा, हर एक चैप्टर का पीडीएफ कंटेंट शेयर कर दूंगा, क्लास नोट शेयर कर दूंगा, गेस क्वेश्चन पेपर शेयर कर दूंगा, क्वेश्चन बैंक, सिलेबस, ये सभी पीडीएफ शेयर कर दूंगा। एक्सप्लेनेशन के ऊपर ढेरों वीडियोस अवेलेबल कराऊंगा। इसके अलावा आपको एक पेड व्हाट्सअप ग्रुप में ऐड करूंगा, वहां पे एक्टिविटी चलेगी। कहीं से कोई इश्यू आएगी तो आप कॉल करके हमें डायरेक्ट शेयर भी कर सकते हैं। तो जो स्टूडेंट्स इंटरेस्टेड हो, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है seven zero four eight nine two eight seven four six. इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज कीजिएगा, अपना सेशन और यूनिवर्सिटी का नाम जरूर मेंशन कर दीजिएगा। Thank you so much everyone.